Welcome back viewers. आज की वीडियो में हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी को डिस्कस करेंगे जिसका टाइटल है the mummy awakens या the mummy awakes. और ये स्टोरी लिखी है Naguib Mahfooz ने, जो कि एक इजिप्शियन राइटर हैं, और ये बेसिकली एक पॉलिटिकल बैकग्राउंड में लिखी गई है और इसका मेन थीम इनजस्टिस है and shift of power from worthy people to unworthy persons. सबसे पहले हम राइटर का introduction डिस्कस कर लेते हैं। Naguib Mahfooz एक इजिप्शियन राइटर थे और इन्हें नोबेल प्राइज़ फॉर Literature मिला 1988 में। इसके अलावा ये कायरो में पैदा हुए जो कि इजिप्ट का कैपिटल सिटी है and he started writing since the age of 17, जो कि एक बहुत ही यंग एज है। फिर इसके अलावा इन्हें अ डिकन्स ऑफ कायरोज कैफेस भी कहा जाता है, वो इसलिए कि चार्ल्स डिकन्स एक सोशल क्रिटिक थे, जबकि इन्होंने भी ऐसी स्टोरीज लिखी हैं जो कि सोसाइटी की इविल्स को क्रिटिसाइज़ करती हैं, तो इसलिए उन्हें ये टाइटल भी दिया गया।
नेक्स्ट करेक्टर्स के नेम हम डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले महमूद पाशा है, he is the main character और सारी स्टोरी इसके अराउंड रिवॉल्व करती है। Then professor सेरेट है and he is headmaster at school of fine arts. Then doctor Peary हैं and he is expert on mental diseases. Then professor Dorian है और इन्होंने राइटर को स्टोरी नरेट की है। Then Sheikh जदल्ला का करेक्टर है एंड ही इज़ आर्कियोलॉजिस्ट। अब आर्कियोलॉजिस्ट वो लोग होते हैं जो फॉसिल्स के ज़रिए ह्यूमन हिस्ट्री को एक्सप्लोर करते हैं। Then mummy है एंड ये मम्मी है जनरल हुर की। अब स्टोरी कुछ इस तरह से स्टार्ट होती है कि पाशा जो है वो इजिप्ट का रूलर है, बट वो इजिप्शियन से बहुत नफरत करता है। और प्रोफेसर लैम्पियर है, उन्होंने पाशा को इस तरह से डिस्क्राइब किया कि he was three persons in one. वो इस तरह से कि उसके जो एंसेस्टर्स थे या जो उसका ओरिजिन है वो टर्किश है, खुद वो पैदा हुआ इजिप्ट में, उसकी नेशनैलिटी इजिप्शियन है, बट वो पसंद करता है फ्रेंच कल्चर को और फ्रेंच लोगों को। और उसका पैलेस, उसका जो पैलेस था उसमें भी एटमॉस्फेयर सारा फ्रेंच होता था, यानी उसके खाने भी फ्रेंच होते थे, लैंग्वेज भी फ्रेंच बोली जाती थी, फर्नीचर भी फ्रेंच स्टाइल का बना होता था और वहाँ पे जो लोग होते थे वो भी फ्रांस के होते थे। तो एक दिन जो है वो प्रोफेसर डोरियन और उसके बाकी दो friends professor Serret and doctor Peary वहाँ पे बैठे होते हैं। तो पाशा उन्हें बताता है कि एक आदमी मेरे पास आया जिसका नाम है शेख जदल्ला, और उसने मुझे बताया कि जो मेरा पैलेस है उसके गार्डन के नीचे बहुत बड़ा ख़जाना दफन है, तो मैंने उसको खुदाई करने की इजाज़त दे दी है। फिर शाम तक वो बातें करते रहते हैं और फिर डॉक्टर पेरी और प्रोफेसर सेरेट चले जाते हैं, जबकि प्रोफेसर डोरियन जो है वो पाशा के साथ रह जाता है।
तो पाशा उसे कहते हैं कि आओ मैं तुम्हें खुदाई की जगह पर लेके जाऊँ। अब जब वो जा रहे होते हैं तो उन्हें पीछे से शोर की आवाज़ आती है और वो देखते हैं कि पाशा के जो सर्वेंट्स हैं वो एक आदमी को पकड़ के लेके आए हैं और पाशा को बताते हैं कि इस आदमी ने तुम्हारा जो डॉग है उसका नेम बीमिश है, उसका खाना जो है वो चोरी किया है। तो पाशा उस पर बहुत गुस्सा होता है और अपने उसे गार्ड्स के हवाले कर देते हैं जो कि उसे बहुत बुरी तरह मारते पीटते हैं। फिर खैर वो ट्रेजर की जगह पे जाते हैं और वहाँ पे वो देखते हैं कि तीन आदमी जो है वो एक बड़ा सा पत्थर हटा रहे हैं। जब वो पत्थर हटाते हैं तो नीचे से एक बहुत आ, एक स्टेयर केस उन्हें नज़र आता है और पाशा जो है अपने सर्वेंट से कहते हैं कि लैंटर्न्स लेके आओ। अब उसकी रोशनी में जब वो नीचे जाते हैं तो वहाँ पे एक और पत्थर का दरवाज़ा होता है। अब प्रोफेसर डोरिन कहते हैं कि इसके पीछे जो है वो टॉम्ब है जनरल हुर का, जबकि शेख जिदल्ला कहते हैं कि नहीं, इसके पीछे ट्रेजर है। अब वो जब दरवाज़ा खोलते हैं तो वहाँ पे ख़जाना तो नहीं होता, बट वहाँ पे एक मम्मी पड़ी होती है और वो जनरल हुर की मम्मी है। अब वो आहिस्ता आहिस्ता मम्मी में लाइफ आ जाती है और वो उठ खड़ी होती है। तो वो पाशा के करीब वो मम्मी आती है और उसे कहती है कि do you not know me slave, why are you not falling on your knees before me. मतलब वो पाशा को स्लेव कह के पुकारती है और स्लेव किस वजह से कि वो बहुत जुल्म कर रहा है उसकी जो इजिप्शियंस हैं उन पे। और फिर वो इतने ज़ोर से गड़ाता है और इतना गुस्सा होता है कि पाशा जो है वो मोशनलेस हो जाता है, वो उसे यूँ लगता है जैसे मफलूज हो गई है, फालिज उसे हो गया हो। और फिर वही मम्मी उसे दोबारा कहती है कि what's the matter with you, why do you not speak, am I not Hur, are you not my servant. तो इस तरह से वो ना उसको बहुत गुस्सा आया होता है और उसकी वेन्स स्वेल हुई होती है, उसके चेहरे पे बहुत ज़्यादा गुस्सा जो है वो उसके आसार होते हैं। और फिर वो पाशा से कहते हैं कि how can you slave own such a palace while my sons sweat there as your servants. अब वो सन्स किसको कह रहा है कि वो वही इजिप्शियंस हैं, उनको वो उसके सर्वेंट बने हुए पाशा के और वो उन पे जुल्म सितम कर रहा है। और जो मास्टर्स हैं वो स्लेव्स बन गए हैं और स्लेव्स मास्टर्स बन गए हैं। तो इसी तरह वो ज़ोर से जो है वो गुर्रा रहा होता है और पाशा के ऊपर गुस्सा हो रहा होता है। तो जैसे ही पाशा के करीब आता है उसको पकड़ने के लिए तो पाशा जो है वो मोशनलेस होकर ज़मीन पे गिर जाता है, यानी मर जाता है। और यूं जो है वो उसकी स्टोरी एंड हो जाती है। नेक्स्ट themes है और ऑपरेशन का थीम बहुत वाज़ेह नज़र आता है कि पाशा जो है इजिप्शियंस पे रूल तो कर रहे हैं मगर उनको उनकी ड्यू राइट्स नहीं दे रहा।
Then hunger and slavery है, वो हमें इस, उसमें भी नज़र आती है कि पाशा ने लोगों को अपना स्लेव बनाया हुआ है कि उसने जो भी हुक्म जारी करना है वो पूरा होना, चाहे वो गलत हो या सही हो। और हंगर जो है वो हमें उस इंसिडेंस में भी राइटर ने रिफ्लेक्ट की है कि एक आदमी जो है वो क्या चुरा रहा है, रोटी का सिर्फ एक टुकड़ा, यानी वहाँ पे इतने बुरे हालात हो चुके हैं। Then injustice and unequal division of power. तो अनइक्वल डिवीजन ऑफ पावर कैसे कि स्लेव्स जो हैं वो मास्टर्स बन चुके हैं और मास्टर्स जो हैं वो स्लेव्स बन चुके हैं, यानी जो लोग डिज़र्व नहीं करते पावर उनको पावर मिल गई है। एंड इनजस्टिस किस तरह से कि हमें नज़र आता है कि उस आदमी ने क्या सिर्फ रोटी का एक टुकड़ा चुराया और वो भी कोई कीमती चीज़ उसने नहीं चुराई। हालांकि चोर अगर देखा जाए तो वो बहुत कीमती चीज़ें जो है वो चुराते हैं, बट उसने रोटी का एक टुकड़ा चुराया और वो भी किसका, किसी इंसान का नहीं, एक डॉग का, और उस पर भी उसे इतनी बुरी तरह जो है वो मारा पीटा गया और इतनी बड़ी जो है वो उसको सज़ा दी गई।